तो अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक है dollar set on insert operator. Basically dollar set on insert operator एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करता है वाइल अपडेटिंग। ओके, इफ अगर हम लिखेंगे अपसर्ट कॉलन ट्रू तो एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर देगा। ओके, तो अभी आते हैं हम डेफिनेशन की तरफ। In MongoDB the dollar set on insert operator is use to set values to field during an upsert only. Okay, if the update operation perform and insert when using the upsert option with the update method. Okay, तो अभी आते हैं सिंटेक्स की तरफ। सिंटेक्स काफ़ी सिंपल है, केवल हमें लिखना है D B dot collection dot update. Okay, and after that हमें फर्स्ट कर्ली ब्रेसेस में हमें लिखना है क्वेरी कि किस डॉक्यूमेंट का हमें अपडेट करना है। ओके, या तो हमें नया डॉक्यूमेंट बनाना है, ठीक है। एंड आफ्टर दैट हम लिखेंगे $setOnInsert एंड हमें फील्ड और वैल्यू लिख सकते हैं। ओके, एंड लास्ट में अगर हम अपसर्ट ट्रू लिखते हैं तो ये एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर देता है। ओके, तो मैं जाता हूँ अभी मोंगो सेल पे और मैं एक एक क्वेरी मीन्स इसका क्वेरी लिख के आप लोग को दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ D B dot employees dot find. Okay, तो मैं बता दूं कि मैं एक एम्प्लॉय कलेक्शन के ऊपर वर्क कर रहा हूँ, उसमें टोटल टेन डॉक्यूमेंट्स है अभी। ओके, एंड इसमें कुछ इस तरीके का फील्ड है, आप लोग देख सकते हो ये फील्ड सब डॉक्यूमेंट में है। Okay, total ten documents. Okay, तो अभी मैं $setOnInsert यूज़ करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो मैं लिखता हूँ D B dot employees dot update one, okay, round bracket, and इसके बाद हम लिखेंगे कर्ली ब्रेसेस, दो कर्ली ब्रेसेस आता है हमारा। Okay, and first curly braces में हमें लिखना था कि हमें आ, किस डॉक्यूमेंट का अपडेट करना है। ओके, तो मैं यहाँ पे एक नया डॉक्यूमेंट बना रहा हूँ, that is employee ID. Okay, and मैं उसका वैल्यू दे रहा हूँ टू वन वन। ओके, जो कि टू वन वन एग्जिस्ट ही नहीं करता हमारे पूरे कलेक्शन के अंदर, employee ID. Okay, and after that मैं यहाँ पे लिखता हूँ dollar set on insert. Okay, and यहाँ पे मैं कुछ भी ले लेता हूँ, जस्ट लाइक मैं लेता हूँ नेम, और मैं नेम ले लेता हूँ अभी के लिए वीनू, एंड उसके बाद मैं ईमेल ले लेता हूँ दो, और मैं लेता हूँ Veenu at the rate Gmail dot com. Okay, and after that जैसे ही हमारा $setOnInsert ख़त्म होगा उसके बाद हमें एक और कॉमा लगाना है एंड हमें लिखना है upsert colon true. Okay, and जैसे ही मैं एंटर करूँगा तो इसने क्या बोला कि अक्नॉलेज ट्रू आया और एक उसने एक नया डॉक्यूमेंट इंसर्ट किया, इसलिए मुझे इंसर्टेड आईडी मिला है एक, एंड उसको मैच काउंट जीरो मिला एंड मॉडिफाइड काउंट जीरो मिला एंड उसने अपसर्टेड काउंट वन दिया, मीन्स एक नया डॉक्यूमेंट उसने क्रिएट कर दिया है। ओके, अगर मैं D B dot employees dot find करूँ तो आप लोग देख सकते हो लास्ट में मेरा एक नया डॉक्यूमेंट ऐड हो गया। ओके, एंड जिसमें एम्प्लॉय I D two one one है, ठीक है, एंड ईमेल है जिसका Veenu at the rate Gmail dot com and name है जिसका वीनू। ओके, तो मैं अभी एक काम करता हूँ, मैं चेक करता हूँ कि जो अगर मैं ऑलरेडी कोई एम्प्लॉय आईडी है, अगर मैं उसको अपडेट करने का ट्राई करूँ $setOnInsert से, तो वो अपडेट होता है कि नहीं होता है। ओके, तो मैं ट्राई करता हूँ कि जिसका एम्प्लॉय आईडी 210 है, मुझे उसका एज 26 करना है, बस मुझे इतना सा करना है। ओके, तो मैं लिखता हूँ D B dot employees dot and after that मैं लिखता हूँ अपडेट वन राउंड ब्रैकेट, ठीक है, एंड फर्स्ट करली ब्रेसेस में मुझे दो करली ब्रेसेस लगाना सबसे पहले, एंड फर्स्ट करली ब्रेसेस में मुझे लिखना है किस डॉक्यूमेंट का मुझे अपडेट करना है, तो मुझे करना है टू टेन वाले डॉक्यूमेंट्स का। ओके, एंड आफ्टर दैट मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ $setOnInsert। Okay, and after that मैं लगाता हूँ कॉलन करली ब्रेसेस एंड इसके अंदर मैं लिखता हूँ कि जिसका एज 27 से मुझे 26 कर देना है। ओके, एंड लास्ट में मैं एक और ब्रैकेट लगाता हूँ एंड उसके अंदर मैं लिखता हूँ upsert colon true. Okay, and जैसे ही मैं एंटर करता हूँ तो अभी आप लोग देख सकते हो कि उसको मैच काउंट वन मिला, ठीक है, बट उसने मॉडिफाइड एक भी नहीं किया एंड उसने अपसर्टेड भी एक भी नहीं किया। एंड अगर मैं D B dot employees dot find करके दिखाऊँ तो आप लोग देख सकते हो कि जिसका एम्प्लॉय आई डी 210 है उसका एज अभी भी 27 ही है। ओके, क्योंकि हमने लास्ट में अपसर्ट ट्रू लिखा था, तो अपसर्ट ट्रू क्या करता है, बेसिकली एक नया डॉक्यूमेंट ऐड करने का ट्राई करता है, अगर नहीं रहेगा तो वो अपडेट नहीं करेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ से लास्ट में से अगर अब अपसर्ट कॉलन ट्रू हटा दूँ तो देखते हैं अभी हमें क्या रिजल्ट मिलता है। ओके, तो अभी भी आप लोग देख सकते हो मुझे सेम ही मिला है, मैच काउंट वन मिला है, मॉडिफाइड काउंट जीरो मिला है, अपसर्टेड काउंट भी जीरो मिला है, उसने एक भी डॉक्यूमेंट मॉडिफाइड नहीं किया। Okay, basically $setOnInsert हम यूज़ करते हैं एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए। That's it.
तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मेरे मेल आईडी में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye.